नमस्कार साथियों, मैं हूं वरुण निषाद, स्वागत करता हूं आप सभी का एक नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि जो भी आप दुकानें आवेदन कर रहे हैं वो पहले तो वो ई नवीनीकरण के लिए स्टार्ट हुआ है, फिर कब आपका जो भी नया ई लॉटरी सिस्टम कब चालू होगा या फिर नई दुकानों के लिए आवेदन कब चालू होगा, साथ ही साथ क्या Processing Fee होगी, साथ ही साथ इसमें आपका क्या हैसियत प्रमाण पत्र कितने का लगेगा और कहाँ कहाँ की दुकानें का नवीनीकरण हो रहा है या फिर कहाँ कहाँ की दुकानों का नया ई लॉटरी होगा। तो सभी चीज़ें हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं और समझेंगे कि कैसे हम इसको देखेंगे या कैसे चेक करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप देखेंगे कि हमने यहाँ पर already UP excise lottery dot G O V dot I N type करके यहाँ पर हमने ऑलरेडी उसका होम पेज ओपन कर रखा हुआ है। यहाँ पर हम ये सभी चीज़ें देख सकेंगे कि यहाँ पर तीन फरवरी दो हज़ार तेईस से और छः फरवरी दो हज़ार तेईस तक शाम पाँच बजे तक यहाँ पर जो ई नवीनीकरण के लिए है आवेदन मांगा जा रहा है। इसका लास्ट डेट छः फरवरी दो हज़ार तेईस शाम पाँच बजे तक ही उपलब्ध रहेगा। हमें ये जानना है कि कौन सी दुकानें का ई नवीनीकरण हो रहा है, साथ ही साथ उसमें क्या Processing Fee लगेगा, क्या अमाउंट लगेगा, क्या हैसियत प्रमाण पत्र लगेगा, ये सभी चीज़ें हम जान लेते हैं। तो यहाँ पर हम आते हैं, जैसे आपका डिस्ट्रिक्ट होता है, जैसे मान लीजिए हमारा जो डिस्ट्रिक्ट है वो गोरखपुर है, आपका डिस्ट्रिक्ट जैसे वाराणसी होगा, लखनऊ होगा या भदोही होगा, तो जो भी होगा उसमें आप अपना जिला का नाम लिखने के बाद यहाँ पे dot N I C dot I N जब आप टाइप करेंगे तो आपका वेबसाइट जो होगा, डिस्ट्रिक्ट की जो वेबसाइट होगी कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। यहाँ पर हम आते हैं नोटिस में, तो यहाँ पे नोटिस जो भी आपका होगा वहाँ पे आप नोटिस में जब आएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे अनाउंसमेंट दिया गया होता है। तो अनाउंसमेंट में जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर advertisement for renewal of country liquor, देशी शराब, विदेशी शराब, बियर, मॉडल शॉप और जो भांग के फुटकर विक्रेताओं के लिए दो हज़ार तेईस और चौबीस के लिए ये चार फरवरी दो हज़ार तेईस को यहाँ पे विज्ञापन जारी कर दिया गया है। हम यहाँ पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका जो सॉर्ट आउट होगा, अब यहाँ पे देखेंगे तो डेट भी यहाँ पे शो हो रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर आप कुछ फाइल्स देखने के लिए मिलेंगी आपको यहाँ पीडीएफ फाइल, तो आप इसको ओपन करते हैं। यहाँ पे ओपन करने के बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे जो भी यूजुअली जो डेट्स है यहाँ पर भी दी गई हैं। साथ ही साथ यहाँ पर बताया भी गया है कि ई नवीनीकरण जब प्रक्रिया पूरी हो जाएगी तो उसमें आपको बीस फरवरी दो हज़ार तेईस को नई जो दुकानें ई नवीनीकरण के बाद जो बच जाएंगी तो नया ई लॉटरी खेला जाएगा या फिर उसके बाद आवेदन किया जाएगा। यहाँ पर आपको साफ दिख साफ दिखा भी गया है कि मतलब सर्वप्रथम आवेदन पत्र दिनांक तीन दो दो हज़ार तेईस दस बजे से तथा छः फरवरी शाम पाँच बजे तक ई लॉटरी पोर्टल पर ऑनलाइन आमंत्रित किए जाते हैं। ऑनलाइन नवीनीकरण के पश्चात जनपद की अवशेष मदिरा की दुकानों का व्यवस्थापन ई लॉटरी के प्रथम चरण में माध्यम से दिनांक 20 फरवरी 2023 को मध्याह्न 12 बजे से किया जाएगा। जनपद में मदिरा एवं भांग की फुटकर बिक्री की दुकानों का नवीनीकरण एवं अवशेष दुकानों की ई लॉटरी के माध्यम से प्राप्त करने हेतु इच्छुक एवं और आवेदक जनपद की दुकानों की सूची, अन्य आवश्यक विवरण एवं शर्त जनपद की वेबसाइट। तो जो भी इन्फॉर्मेशन है आपका, जैसे नवीनीकरण का हो गया या फिर आपका जो भी नई ई लॉटरी जब आवेदन होगा तो उन सभी का वेबसाइट पे आपका अपडेट्स आता रहेगा, तो इसको आप चेक कर लेंगे। आप अपने ज़िला की जो वेबसाइट है वहाँ से भी देख सकते हैं, साथ ही साथ ई लॉटरी का जो ऑफिशियल वेबसाइट है आप वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। तो ये सभी आप चेक कर लेंगे। यहाँ पर आपको स्पष्ट दिखाई भी दे रहा है कि 20 फरवरी से जो भी दुकानें जो नवीनीकरण के बाद बच जाएंगी, उसके बाद यहाँ पे नई दुकानों का अलॉटमेंट जारी हो जाएगा, उसके लिए आवेदन स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकेंगे, जैसे अगर आप गोरखपुर का देखना चाहेंगे, गोरखपुर के बाद यदि आप वाराणसी का देखना चाहें तो आप ऐसे वाराणसी का वेबसाइट ओपन कर लेंगे, लखनऊ का देखना चाहें तो आप उसका ओपन कर लेंगे, आजमगढ़ आजमगढ़ का देखना चाहें, देवरिया का, मऊ का या फिर बस्ती का, तो जिसका भी आप देखना चाहेंगे आप यहाँ से वैसे ओपन कर लेंगे और जो भी विज्ञापन जारी किए गए उसको आप प्रॉपरली पढ़ लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर देख सकेंगे कि यहाँ पर जैसे बियर शॉप की दुकानें हैं, इसका यदि आप आवेदन करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या योग्यता है, क्या Processing Fee है, इन सभी चीज़ों को हम यहाँ पर समझ लेते हैं। तो हम इसे क्लिक करते हैं और यहाँ पर आपका जो भी पीडीएफ फाइल है वो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख लेंगे कि जैसे यहाँ पर ये तो नगर निगम से संबंधित है, अगर ग्रामीण से अगर होगा तो यहाँ पे आपका ग्रामीण से होगा, ठीक, जो भी ई नवीनीकरण जो भी है आपका रिन्यूअल है उसके लिए यहाँ पे। तो जैसे मान लीजिए समझने के तौर पर हम एक जैसे दुकानें हैं यहाँ पर, यहाँ पे दिया गया है दो हज़ार बाईस तेईस हेतु नवीनीकरण शुल्क, यहाँ पे जो नवीनीकरण शुल्क है वो पचहत्तर हज़ार रुपये है। और यहाँ पे आप देखेंगे कि यदि ये जो दुकानें हैं यहाँ पे लास्ट में देखेंगे इसका Processing Fee कितना है, तीस हज़ार है। पिछले साल जो था वो पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास था, पच्चीस हज़ार रुपये ही था, लेकिन यहाँ पर आपका इस समय बढ़ गया है, इस बार तीस हज़ार रुपये हो चुका है। यहाँ पर हैसियत की धनराशि, यानी अगर इस दुकान को आप लेना चाहते हैं तो इसके लिए आपको हैसियत प्रमाण पत्र जो है आपका तेरह लाख दस हज़ार रुपये का हैसियत प्रमाण पत्र आपको लगाना पड़ेगा। और ये सभी चीज़ें आप जो भी आपके सी ए अकाउंटेंट वगैरह होते हैं उसके माध्यम से आप बनवा सकते हैं, इसका तो जनसेवा के माध्यम से भी आप बनवा सकते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे कि वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस हेतु निर्धारित लाइसेंस फीस दस प्रतिशत वृद्धि के उपरांत पाँच हज़ार के गुणक में, यानी कि यहाँ पर जो भी लाइसेंस फीस है उसमें दस परसेंट की बढ़ोतरी कर दी गई है पिछले साल की अपेक्षा। तो ये सभी चीज़ें हैं। यदि आप मान लीजिए अगर ग्रामीण सेक्टर से अगर कोई दुकानें हैं और उसको देखना चाहते हैं तो यहाँ पर जो ग्रामीण सेक्टर का जो नवीनीकरण शुल्क है वो पच्चीस हज़ार रुपये है और यहाँ पे लाइसेंस फीस एक लाख पच्चीस हज़ार और यहाँ पर जो Processing Fee है वो सेम है, यहाँ पे तीस हज़ार ही है। और यहाँ पे जो हैसियत की धनराशि है, जो हैसियत प्रमाण पत्र आप लगाएंगे वो एक लाख चालीस हज़ार रुपये का हैसियत प्रमाण पत्र आप यहाँ पर लगाएंगे। तो ये सभी चीज़ें हैं। और उसके बाद आप यहाँ पे देख लेंगे, समझ लेंगे। और जब नई दुकानों का अलॉटमेंट या फिर ई लॉटरी में जब नया दुकानों के लिए आवेदन मांगा जाएगा तो वहाँ पर इसका भी नोटिफिकेशन आपकी जो भी जनपद की वेबसाइट है या फिर UP EXCISE ELOTTERY की जो वेबसाइट है वहाँ पे जारी कर दिया जाएगा। ऐसे ही तो आप ऐसे ही देख लेंगे। यदि आप इंटरेस्टेड हैं कि आप भांग की शॉप में या फिर देसी शराब में, तो आप यहाँ पर यहाँ पर Country Liquor पर आप जो पीडीएफ फाइल दी गई है इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा समय लगेगा ओपन होने में। आप जैसे ओपन हो जाएगा तो इसको भी हम समझ लेते हैं कि यहाँ पर क्या-क्या योग्यताएं मांगी गई हैं। जैसे यहाँ पर अगर हाजीपुर है तो ये नगर निगम का है, तो यहाँ पर आप नवीनीकरण शुल्क देखेंगे तो यहाँ पर नवीनीकरण शुल्क इतना है और यहाँ पे जो Processing Fee है वो तीस हज़ार रुपये है। Processing Fee तो आपका किसी भी कंडीशन में, जैसे यदि आपकी दुकानें अगर एक्सेप्ट होती हैं या फिर रिजेक्ट होती हैं तब भी आपका जो भी Processing Fee है वो वापस नहीं होता है, रिटर्न नहीं होता, ये नॉन रिफंडेबल अमाउंट होता है। एक जो आप डीडी लगाते हैं तो डीडी का अमाउंट अगर आपका दुकानें अलाट नहीं होती हैं आपके नाम से या फिर लाइसेंस इशू नहीं होता है तो वो डीडी वाला अमाउंट आप रिटर्न करा सकते हैं, लेकिन ये जो Processing Fee है आप इसको वापस नहीं करा सकते हैं, ना किसी भी हाल में आपका ये वापस नहीं होगा। तो ये तो नगर निगम से संबंधित है। और अगर ग्रामीण सेक्टर में देखा जाए तो यहाँ पे ग्रामीण सेक्टर में जो है कि चालीस हज़ार रुपये है और Processing Fee दोनों में ही आपका वो तीस हज़ार रुपये ही है। तो दोस्तों आशा करते हैं कि हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी यूजफुल लगे तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी प्रकार इंटरेस्टिंग और यूजफुल वीडियो देखने के लिए चैनल पर बने रहिएगा। वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।